दोस्तों, वेलकम, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का RAS JUNCTION प्लेटफॉर्म पर। मैं हूं Ghanshyam Sharma और एक बार फिर से हाजिर हूं लेकर के एक और वीडियो जिसमें मैं आप सभी के साथ बात करने वाला हूं आरपीएससी के सब इंस्पेक्टर एग्जाम के सिलेबस पर। सब इंस्पेक्टर का एग्ज़ाम जो है उसका नोटिफिकेशन हाल ही में रिलीज़ किया गया है और कुल आठ सौ उनसठ पदों के लिए ये एग्ज़ाम होने वाला है। दोस्तों वैसे तो मैं आपको बहुत कुछ बात कर चुका हूं, हमने नोटिफिकेशन पे भी चर्चा की और इसके कट ऑफ पर भी बात कर चुके हैं, जिनके वीडियोस आपको मिल जाएंगे हमारी एप्लीकेशन पे। इसके अलावा डिस्क्रिप्शन में लिंक से भी आप जाकर के एक कोर्स है जिसे ज्वाइन कर सकते हैं हमारी एप्लीकेशन पर। तो RAS JUNCTION पर मैंने एक कोर्स बनाया है जो कि एसआई के जितने भी नोटिफिकेशन है, आइदर वो कट ऑफ का हो, वो प्रीवियस ईयर पेपर्स के हों, या जो भी नोटिफिकेशन आएंगे वो एक जगह पर अगर आपको देखने हैं तो वो कोर्स आप फ्री ऑफ कॉस्ट जो है ज्वाइन कर सकते हैं और उस कोर्स में आपको सारी नॉलेज जो है मिलेगी, सारी जानकारी मिलेगी पेपर से रिलेटेड, पिछले ईयर के जितने भी एनालिसिस हैं उनसे रिलेटेड। इसके अलावा मनीष कुमार शर्मा जो सर हैं हमारे, जो पिछले एसआई एग्जाम में एक सौ उनतीसवीं रैंक पर रहे, उन्होंने भी आपको सिलेबस का पूरा डिस्कशन दिया है। मैं स्पेसिफिकली अब आपके साथ में Paper 1 अर्थात हिंदी जो है उस पर डिस्कशन करूंगा और इस पेपर का इम्पोर्टेंस मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, इम्पोर्टेंस बताने के बाद मैं आपको थोड़ा सा ब्रीफ करूंगा कि आखिरकार ये पेपर का सिलेबस क्या है और ये बताऊंगा कि कैसे आप इसके लिए तैयारी कर सकते हैं। चलिए तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं और ये जानते हैं ऑब्जेक्टिव क्या है। ऑब्जेक्टिव मतलब कि क्या उद्देश्य को देख करके और आरपीएससी द्वारा आपके इस एग्जाम में हिंदी को एक मुख्य विषय के रूप में चुना गया। अर्थात जो आपकी फाइनल कट ऑफ 450 में से जाती है, मतलब जिसमें से 200 नंबर हिंदी के, 200 नंबर जीके के और 50 इंटरव्यू के हैं। ठीक है, मैंने अपने पिछले वीडियो में फिजिकल के नंबर को भी जोड़ दिया था तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। ठीक है, चलिए तो 200 आपके फिजिकल के नंबर जुड़ते नहीं, केवल क्वालिफाइंग होता है वो, उसको पास ही करना होता है आपको। तो हिंदी को इतना वेटेज क्यों दिया गया है? आप देखते हैं आरपीएससी के कुछ ही एग्जाम हैं जिनमें हिंदी को वेटेज दिया जाता है। उनमें आप देख सकते हैं आरपीएससी एलडीसी का एग्जाम, इसके बाद में आता है आपका RPSC SI का एग्जाम और फिर आता है आपका आरएस का एग्जाम। क्या आप इन तीनों ही एग्जाम में कुछ सिमिलरिटीज़ को देखते हैं? जी हाँ दोस्तों, एलडीसी, एसआई और आरएस तीनों ही प्रशासन के अंग हैं। ये तीनों ही प्रशासन, विधि व्यवस्था और कानून को संभालने का काम करते हैं। किसी भी प्रकार की योजनाओं को लागू करने से लेकर के हर एक कार्य इनके द्वारा किए जाते हैं। ऐसी परिस्थिति में एक भाषा का चुनाव आवश्यक हो जाता है जिसका ये अधिक से अधिक प्रयोग कर सके। अब चूंकि जो केंद्र सरकार से निर्देश मिलते हैं वे हमेशा जनरलाइज्ड रूप में इंग्लिश में और हिंदी में दोनों होते हैं, लेकिन इंग्लिश को वहाँ पर प्रेफरेंस दिया जाता है। लेकिन राज्य स्तर पर आने के पश्चात जब निचले स्तर पर इन मैसेजेस को या फिर जो भी निर्णय या फिर जो भी आदेश पारित किए जाते हैं उनकी भाषा को दरअसल हिंदी कर दिया जाता है। राजस्थान एक हिंदी प्रधान जो है राज्य है और हिंदी का राजस्थान में बहुत महत्वपूर्ण एक स्थान है, क्योंकि राजस्थान की अधिकतर भाषा में जो प्रचलित भाषा है वो अधिकतर जो हमारी जो जनसंख्या है उसमें प्रचलित भाषा के रूप में हिंदी का प्रयोग होता है। हम भले ही अपने स्थानीय स्तर पर मारवाड़ी, ढूंढाड़ी, मेवाड़ी, हाड़ौती अलग-अलग भाषाओं का बात करते होंगे, लेकिन जब कभी हम व्यवहार में या कार्यस्थल पर काम की बात करते हैं तो हम हिंदी को ही प्रेफरेंस देते हैं। अंग्रेजी का भी प्रचलन है लेकिन वो निजी क्षेत्रों में ज़्यादा है, सार्वजनिक सरकारी क्षेत्रों में हिंदी का प्रचलन काफ़ी कम है। सॉरी, इंग्लिश का प्रचलन काफ़ी कम है, हिंदी का बहुत ज़्यादा है। तो इसी चीज़ को देखते हुए भाषागत ज्ञान आपको कितना है, क्योंकि जब आप कानून व्यवस्था में काम कर रहे होते हैं तो ऐसी परिस्थिति में यह आवश्यक होता है कि आपके द्वारा जिन शब्दों का प्रयोग किया जाए वे सुस्पष्ट हों, ठीक है, आपको उनका अर्थ भली भांति से पता हो, अर्थात आप सार्थक शब्दों का प्रयोग कर पाएँ और इसके साथ-साथ आप गलतियों से बचें। क्योंकि मान लीजिए आपको एक एफआईआर दर्ज करनी है और उस एफआईआर में अगर आपने कोई भी एक गलत शब्द प्रयोग कर लिया तो विधिगत रूप से जो वकील होते हैं वो उसका कुछ अलग मतलब निकाल सकते हैं या उस वजह से आपको भी किसी कानूनी कार्रवाई का सामना करना पड़ सकता है। ऐसे में सब इंस्पेक्टर जो कि एक ऊंचा पद है, छोटा मोटा नहीं है, ठीक है, उसे न केवल अपने निचले अधीनस्थों को भी देखना होता है, क्योंकि जो निचले स्तर पर जैसे कि हमारे पुलिस में जो आरपी राजस्थान पुलिस में कांस्टेबल का पद होता है, वह निचले सबसे नीचे की कड़ी होती है प्रशासन में, और वे मतलब इतने हाईली एजुकेटेड नहीं है, मतलब उसका जो लेवल है वो हम अगर देखें तो टेंथ पास के आधार पर हम देखते हैं, और उस चीज़ को देखते हुए उनका ना तो एजुकेशन में भी कुछ ज़्यादा डिटेल मांगी जाती है, खाली फिजिकल फिटनेस के आधार पर उनको भर्ती किया जाता है। मैं किसी को यह नहीं कह रहा हूँ कि वे क्वालिफाइड नहीं होते हैं, वो उनमें से कई होते हैं, लेकिन अधिकतर फोकस जो है फिजिकल एफिशिएंसी पर ही वहाँ पर रहता है। तो ऐसी परिस्थिति में कुछ करेक्शंस भी आपको करने पड़ते हैं, बहुत सी जिम्मेदारियाँ होती है, इसलिए हिंदी भाषा का ज्ञान बहुत ज़रूरी हो जाता है। अब चूंकि पेपर को नाम तो हिंदी दिया गया है, लेकिन दरअसल ये पेपर हिंदी का न होकर के हिंदी व्याकरण का पेपर है। पूरा का पूरा व्याकरण का प्रयोग इसमें किया जाएगा। पहले आगे बढ़ने से पहले बता देता हूँ व्याकरण क्या होता है, ये बहुत ज़रूरी है जानना। व्याकरण का काम आपको तब समझ में आएगा जब आप इस शब्द को समझें। व्याकरण क्या है? ये है वी प्लस आ प्लस करण। वैसे तो मैं आपको डिटेल में हमारी क्लासेस में समझाऊंगा, लेकिन अभी के लिए आप इतना ही समझ लें। करण कार्य को करने से जुड़ा हुआ है और वी शब्द जब भी लगता है उपसर्ग के रूप में, तो यहाँ पर दो उपसर्ग है, तो वी लगते ही विशिष्टता का बोध होता है।
तो आकरण जो है समझाने से जुड़ा हुआ है, और जब आप किसी को विशिष्ट तरीके से समझाते हैं तो वो व्याकरण हो जाता है। अर्थात एक ऐसी स्ट्रीम या एक ऐसा विषय जो किसी भी भाषा के बारे में भली भांति समझाता है, उसी के लिए हम व्याकरण शब्द का प्रयोग करते हैं, व्याकरण शास्त्र का हम प्रयोग वहां पर करते हैं। ठीक है, तो देखो भाषा को व्याकरण नहीं बनाता है, भाषा पहले से बनी बनाई होती है, व्याकरण खाली उस भाषा को समझने में आपकी मदद करता है। तो ये इस तरह से है जैसे कि प्रकृति जो है उसके नियम पहले से बने हैं और वैज्ञानिक क्या करते हैं, उन प्रकृति के नियमों को नियमबद्ध करते हैं। मतलब आपको बताते हैं कि नहीं, प्रकृति में गुरुत्वाकर्षण की वजह से वस्तुएं नीचे की ओर ही गिरती हैं। इसी तरह से व्याकरण जो वैयाकरण होते हैं, जिन जैसे वैज्ञानिक होते हैं उसी तरह वैयाकरण होते हैं जो व्याकरण के ज्ञाता होते हैं। ठीक है, तो ये वैयाकरण जो होते हैं उनका काम क्या होता है, किसी भी भाषा में शब्दों का जो प्रयोग है उसके पैटर्न को समझाना, भली भांति नियमों में बद्ध करके उसको समझाना। तो व्याकरण पूरी पूरी भाषा पर जुड़ी है। ठीक है, बेसिकली तीन भाग इसके हैं। पहला वर्ण विचार से जुड़ा होता है, दूसरा शब्द विचार से जुड़ा होता है और तीसरा वाक्य विचार से। यहाँ पर आपको दो ही दिख रहे होंगे, पहला शब्द ज्ञान, शब्द प्रकार और शब्द रचना, ये तीनों शब्द विचार से जुड़ा हुआ है। और इसके बाद में आपके वाक्य रचना, वाक्य शुद्धि, विराम चिन्हों का प्रयोग, ये वाक्य विचार से जुड़ा हुआ है। तो आप बोलोगे सर फिर हमें क्या वर्ण विचार नहीं पढ़ना? आप मुझे बताइए कि अगर मैं आपको कहूँ कि उत्तक जो हैं वे क्या होते हैं, सीधा ही मैं आपको बताऊं, बताना शुरू करूं, मैं शरीर विज्ञान के बारे में पढ़ा रहा हूँ, सीधा उत्तक पढ़ाना शुरू कर दूं तो आप नहीं समझ सकते, क्योंकि आपको पहले कोशिका को समझना पड़ेगा। ठीक है, तो उसी तरह से यहाँ पर शब्द रचना को समझने से पहले आपको वर्णों को समझना पड़ेगा, वर्णों के बारे में समझना पड़ेगा। अगर वो समझ जाते हैं तो डेफिनेटली आप अच्छे तरीके से शब्द रचना को समझ पाएंगे। तो इसीलिए हम न केवल वर्ण विचार पर बात करेंगे बल्कि शब्द विचार भी हमें पढ़ना पड़ेगा, शब्द रचना, शब्द प्रकार, शब्द ज्ञान, इसके साथ साथ वाक्यों की रचना भी हमको पढ़नी पड़ेगी। तो सबसे पहले तो शब्द रचना में आपको शब्दों का निर्माण कैसे होता है, इसमें संधि, ठीक है, शब्दों का जोड़ने का तरीका और उनमें जो बदलाव होते हैं, समास, ठीक है, उपसर्ग और प्रत्यय, ये सभी शब्दों के निर्माण में योगदान करने वाले भाग होते हैं, टुकड़े होते हैं, अलग-अलग तरह से ये उसमें योगदान करते हैं। इसके बाद हम इनके प्रकार पढ़ेंगे कि इनके भेद क्या-क्या हैं, किस तरह से इनको डिवाइड करते हैं। दो हैं, एक तो इन शब्दों की उत्पत्ति और इनकी स्थिति के आधार पर होता है, शब्द कहाँ से लिए गए हैं और वर्तमान में शब्दों का क्या रूप है। और दूसरा उन शब्दों का अलग-अलग आधार पर किया गया वर्गीकरण होता है, जैसे कि संख्या, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, अवयव, इनमें भी हम बहुत सी चीज़ें पढ़ते हैं, क्रिया विशेषण, संबंध सूचक, विस्मय बोधक, निपात, इन सभी मुद्दों पर बहुत डिटेल में आपको पढ़ना पड़ेगा। ये सारा समझने वाला पोर्शन है, ठीक है। इसमें मतलब आप रट नहीं सकते, रट्टाफिकेशन की कोशिश करेंगे असफल हो जाएंगे। आ, हो सकता है आपकी कैपेसिटी अच्छी हो, लेकिन मैं ये कहता हूँ आरएस की तैयारी कर रहे हैं तो भाई एक बार का काम तो है नहीं, परमानेंट याद रखना है, तो कोशिश कीजिए समझ लिया जाए।
शब्द ज्ञान पूरा का पूरा याद करने का है। यहाँ पर आपकी लर्निंग पावर कितनी है, कैपेसिटी कितनी है, आप कितनी बार उसको रिवाइज करते रहते हैं। खैर आप कितने भी इंटेलिजेंट होंगे, जब तक आप रिवीजन नहीं करेंगे, ठीक है, आप कुछ नहीं कर पाएंगे, याद रखना इस चीज़ को। तो रिवीजन बहुत मस्ट है आपके शब्द ज्ञान में, ठीक है। शब्द शुद्धि ऊपर के तीनों पॉइंट पर निर्भर करती है। ये तीनों पढ़ लिया तो शब्द शुद्धि में आपको कुछ नहीं करना। ये चौथा पॉइंट तो बेवजह दिया है, जब तीन पढ़ लेते हैं तो शब्द शुद्धि ऑटोमेटिक ही हो जाती है। मतलब अगर आपको शब्द ज्ञान हो गया, शब्दों की रचना पढ़ ली और शब्दों के प्रकार पढ़ लिए, तो शब्द शुद्धि में कोई दिक्कत नहीं होगी। इसके बाद में आपके व्या, व्या, वाक्यों से जुड़े व्याकरणिक कोटियां होती है। कुछ चीज़ें हैं जैसे कि परसर्ग हो गए, लिंग हो गया, वचन हो गया, पुरुष, काल, वृत्ति, पक्ष और वाच्य। मैं इनमें डिटेल में अभी इसलिए नहीं जाऊंगा क्योंकि वैसे भी आगे ये सब पढ़ाना है आपको। तो ये कोटियां आपके जो अलग अलग शब्द हैं उनकी जो वाक्य में स्थिति होती है उसके आधार पर निर्धारित होती है। उस वाक्य में उसका क्या अर्थ निकल रहा है और किस तरह से वो किस और आपको एक इशारा करते हैं, उसी चीज़ को समझने का प्रयास इसमें होता है। जब हम शब्द समझ लेते हैं तो हम फिर उन शब्दों को एक सही क्रम में जमा करके वाक्यों की रचना करते हैं, और वाक्यों की रचना सीख जाए तो आदमी वाक्य शुद्धि भी सीख जाएगा। तो वाक्य शुद्धि भी पढ़ने की आपको ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि वाक्य रचना पढ़ लिया तो वाक्य शुद्धि अपने आप हो जाती है। ये प्रैक्टिस का है कि यहाँ पर भी आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। जितनी अच्छी तरह से प्रैक्टिस करोगे उतने ही अच्छे नंबर आप ले पाओगे। फिर आता है विराम चिन्हों का प्रयोग। बिल्कुल उसी तरह से जो आप वाक्य विचार पढ़ने के बाद में जब इनका संयोजन देखोगे कि वाक्यों का संयोजन कैसे होता है, विराम चिन्हों का प्रयोग कैसे किया जाता है, विस्मय आप कहाँ दर्शा रहे हैं, समानार्थक शब्दों को आप कैसे दर्शा रहे हैं और संयुक्त शब्दों में आप किन तरह से विराम चिन्हों का प्रयोग कर रहे हैं, इन सभी चीज़ों पर हम चर्चा करते हैं। इसके बाद आपके मुहावरे और लोकोक्तियां पूरा का पूरा याद करने का पोर्शन है। प्रैक्टिस प्रैक्टिस प्रैक्टिस, इसकी भी जितनी प्रैक्टिस करेंगे उतना बेटर रहेगा, तो हम प्रैक्टिस ही करवाएंगे। और पारिभाषिक शब्दावली, हिंदी और इंग्लिश के जो शब्द हैं उन दोनों के बीच में एक रिलेशन को दर्शाता है, कैसे आप इन शब्दों को एक दूसरे के स्थान पर प्रयोग करते हो। तो हिंदी नहीं होकर के हिंदी व्याकरण का पेपर है पूरा। प्रैक्टिस, समझना और इसके साथ साथ रिवीजन करना, ये तीन चीज़ें हैं जो तीनों की तीनों आपको एक साथ करनी पड़ेगी। और सबसे बड़ी बात डेली करनी पड़ेगी, क्योंकि एक दिन पढ़ लिया और दूसरे दिन छोड़ दिया तो नहीं चलेगा। बहुत ज़्यादा योगदान होता है हिंदी के इस पेपर का। स्कोरिंग पेपर है क्योंकि कई छात्र इसमें 170 टू 180 तक भी स्कोर करते हैं, तो वो तभी संभव हो पाएगा जब आपने अच्छी तरह से रिवाइज कर लिया हो।
कहीं सोचेंगे कि सर ये तो अथा है, नहीं दोस्तों ये अथा नहीं है। यहाँ पर तो कुछ शब्द हैं जो बार बार रिपीट होंगे आपके सामने। मतलब जब आप शब्द ज्ञान पढ़ेंगे या फिर आप विराम मुहावरे लोकोक्तियाँ पढ़ेंगे, बार बार उन्हीं को तो याद करना है। हाँ, टाइमली अगर आप पाँच चार या पाँच बार भी रिवाइज कर लेते हैं एग्जाम से पहले और अगर डेट पोस्टपोन नहीं होती है तो निश्चित रूप से आप इसमें अच्छा प्रदर्शन कर सकते हैं। तो आपका सिलेक्शन बहुत कुछ निर्भर करता है Paper 1 हिंदी पर। तो इसकी तैयारी के लिए आप जुट जाइए हमारे साथ में। और जैसा कि मैंने कहा, RAS junction application पर आपके लिए मैंने सभी प्रकार की जो ये जानकारियाँ हैं इनको एक जगह करने का प्रयास किया है। तो ऐसा ही नोटिफिकेशंस के लिए एक कोर्स हमने बनाया है जो फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है, उसको आज ही ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर इसी तरह के और जो वीडियो है मेरे वो सब एक साथ एक ही प्लेलिस्ट में होंगे, तो वहाँ से आपको नोटिफिकेशन भी मिल जाएगा जब कभी मैं कुछ नया वीडियो डालूंगा। तो डेफिनेटली अभी डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है वहाँ से इसे डाउनलोड करें। अगर एप्लीकेशन अच्छी लगे तो वहाँ अपने रिव्यूज़ दें, इस वीडियो को अपने रिव्यूज़ दें और बने रहें हमारे साथ और वेट करें हमारे अगले वीडियो का, जिसके साथ हम शुरुआत करेंगे हमारे इस कोर्स की। और फिर आ, मैं आपको ब-, आ, कुछ 3 या 4 वीडियो जैसे दूंगा जिनसे आपको आ, मदद मिलेगी और उसके बाद में हम कोर्स को लॉन्च करने वाले हैं जल्दी, वो भी मैं आपको बता दूंगा। तो ये बिल्कुल ईमानदारी के साथ एक कोर्स बनाया जाएगा जिसमें पूरा प्रयास किया जाएगा आपके सभी डाउट्स को क्लियर करने का और आपको एक ही स्थान पर टेस्ट सीरीज, पीडीएफ्स और उसके साथ साथ वीडियो लेक्चर्स देने का, वो भी औने पौने दामों पर। चलिए, तो इसी के साथ मैं आपसे विदा लेता हूँ। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।